Hello friends, मेरे youtube चैनल में आप सभी का स्वागत है। ये देखिए आ चुका है हमारे पास कक्षा सात का जो पेपर है हिंदी का अर्धवार्षिक परीक्षा के लिए रियल पेपर आ चुका है। एक डिस्ट्रिक्ट में लग चुका है, तो वहाँ का ये पेपर है। तो आप जिनके अभी तक एग्जाम नहीं हुआ है हिंदी का, वो सभी पेपर को देख लें फटाफट। इनमें से आपके भी क्वेश्चन आ सकते हैं क्योंकि सिलेबस सबका सेम रहेगा, तो सभी प्रश्नों को देख लें आप फटाफट से। और स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके रखें, और हमारा व्हाट्सअप नंबर है, इस पर आप डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, seven eight double seven eight nine double six four eight, ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है। अगर कोई भी डाउट हो तो, हो तो आप यहाँ पर हमें डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है, क्षितिज शब्द का अर्थ है। क्षितिज शब्द का अर्थ है पृथ्वी आकाश का मिलन स्थल। पृथ्वी आकाश का मिलन स्थल, जहाँ पृथ्वी आकाश मिलते हैं उसे हम क्षितिज सबसे डिनोट करते हैं। दूसरा है, हिमालय की दो बेटियों के हाथ पकड़ने का श्रेय मिला है। तो हिमालय की दो बेटियों के हाथ पकड़ने का श्रेय मिला है समुद्र को। ऑप्शन नंबर ब, सॉरी ऑप्शन नंबर से आपका सही उत्तर रहेगा, समुद्र को। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्ड, कठपुतली ने कहा। कठपुतली ने कहा, आपके चार ऑप्शन दे रखे हैं, जो इसका सबसे करेक्ट आंसर रहेगा वह रहेगा ऑप्शन नंबर ए, उसके धागे तोड़ दिए जाएं। कठपुतली ने कहा उसके धागे तोड़ दिए जाएं। यह किससे कहा उसने? दूसरी कठपुतली से कहा। चार नंबर क्वेश्चन है, मिठाई वाले को अपने धंधे से मिलता था। तो मिठाई वाले को अपने धंधे से क्या मिलता था? असीम सुख। असीम सुख मिलता था उसे। पाँच नंबर क्वेश्चन है, बरसाती रातों में बिजली के खंभे का क्या मन करता है? तो आपके चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको कमेंट्स में बताना है इसका आंसर कि बरसाती रातों में बिजली के खंभे का क्या मन करता है। सेकंड है आपका, जिसमें आपको रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। छठा है, पेट में जैसे खाली जगह दौड़ रहे हों। तो पेट में जैसे चूहे दौड़ रहे हों, चूहे इसका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट है, बल्ब फेंक कर तक कहीं दूर खाली जगह का जी होता है। तो बल्ब फेंक कर कहीं दूर भाग जाने का जी होता है। तीसरा है, सूरज डूबा खाली जगह छा गया। तो सूरज डूबने से क्या छाता है? सूरज डूबा अंधेरा छा गया। नाइन नंबर है, एक तिनका खाली जगह में मेरी पड़ा। तो एक तिनका आंख में मेरी पड़ा। नेक्स्ट है दस नंबर, निम्न मुहावरों का अर्थ बताकर वाक्यों में प्रयोग करना है। पहला है आग बबूला होना। तो इसका अर्थ होता है अत्यधिक गुस्सा होना, अत्यधिक गुस्सा आना। वाक्य में प्रयोग आप आसानी से कर सकते हैं। छात्र ने होमवर्क नहीं किया तो टीचर उस पर आग बबूला हो गया। दूसरा है नौ दो ग्यारह होना। नौ दो ग्यारह का मतलब होता है भाग जाना। चोर ने चोरी की और नौ दो ग्यारह हो गया। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, निम्नलिखित शब्दों के पर्यायवाची लिखो। चार चार पर्यायवाची लिखने हैं आपको। पहला है आग, तो आग के पर्यायवाची लिखने हैं आपको। आग, अनल, दहन, पावक। पानी है, पानी के लिखने हैं आपको। जल, वारी, तोय, नीर, पृथ्वी के लिखने हैं आपको। धरती, धरा, इस तरीके से दो और लिखने हैं। सूर्य के लिखने हैं आपको। दिन, दिवाकर, वृक्ष के लिखने हैं, चार चार पर्यायवाची लिखने हैं आपको। और बारह नंबर है संधि विच्छेद कीजिए। पहला है हिमालय, हिम प्लस आलय हिमालय, इसमें होगा आपका दीर्घ संधि। दूसरा है नरेंद्र, नर प्लस इंद्र नरेंद्र, इसमें होगी आपकी गुण संधि। दूसरा है स्वागत, सु प्लस आगत, इसमें होगी आपकी यण संधि। चौथा है परोपकार, प्लस पर प्लस उपकार परोपकार, इसमें होगी आपकी गुण संधि। नेक्स्ट है तेरह नंबर, निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। कोई छह प्रश्नों के उत्तर देने हैं आपको। ये आपके प्रश्न हैं सारे के सारे, स्क्रीनशॉट ले लें इनके और सभी प्रश्नों को आप याद कर लें फटाफट से। प्रश्न संख्या पंद्रह में आपको सप्रसंग व्याख्या करनी है पद्यांश की, ये आपको पद्यांश दे रखा है। क्वेश्चन नंबर सोलह में आपको उत्तर देने हैं निम्न प्रश्नों के। पांच प्रश्न हैं आपके दो दो नंबर के, इन सभी को देख लीजिए। सत्रह नंबर क्वेश्चन है जिसमें आपके एप्लीकेशन लिखनी है आपको, प्रार्थना पत्र किस पर लिखना है, स्थानांतरण प्रमाण पत्र यानी कि टीसी पर आपको प्रार्थना पत्र लिखना है, अपने प्रधानाचार्य जी को देना है। अगर ये नहीं आता है तो आपको क्या करना है, आपको अपने भाई की शादी में सम्मिलित होने के लिए अपने मित्र को निमंत्रण पत्र लिखना है। अठारह नंबर क्वेश्चन है, किसी एक विषय पर आपको निबंध लिखना है। आपके विषय हैं रक्षाबंधन, होली, पर्यावरण प्रदूषण या फिर मेरा विद्यालय या फिर मेरे प्रिय गुरुजी। इन चारों में से आपको किसी एक विषय पर निबंध लिखना है। तो ये सारे आपके क्वेश्चन हैं जो कि एक एग्जाम में आए हैं एक ज़िले के अंदर, तो आप भी इनको देख लें, इनमें से आपके भी क्वेश्चन आ सकते हैं। इसलिए सभी प्रश्नों को फटाफट से याद कर लें, एक भी प्रश्न को मिस नहीं करना है और अपने फ्रेंड्स में भी शेयर कर देना है जो भी आपके फ्रेंड्स हैं, जिससे वो भी तैयारी कर सकें। और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.